इस यूनिवर्स में कई स्टार्स, प्लैनेट्स है तो भी धरती को ही स्पेशल प्लेस है, क्योंकि सिर्फ धरती पर ही लाइफ का अस्तित्व है। धरती पर लाइफ एग्जिस्टेंस का मुख्य कारण वाटर कह सकते हैं। धरती पर ऐसी कई जगह है जहां वाटर बहुत कम अवेलेबल होता है, जिसको हम desert एरियाज कहते हैं। यहाँ के लोग छोटी सी वाटर बॉडी दिखी तो भी खुश हो जाते हैं। अगर ऐसे प्लेसेस पर रिवर दिखा तो लोग कितना खुश हो जाते होंगे। 2014 में नॉर्थ अफ्रीका के एक desert में हमेशा की तरह कुछ लड़कों ने अपने बकरी को घास खिलाने पास के पहाड़ों में ले गए। उनको अचानक पहाड़ पर तालाब दिखा। तुरंत ये लड़के गांव के लोगों को ये बात बताने से वो गांव के लोग और आजू-बाजू गांवों के लोग ये तालाब देखने पहाड़ पर गए थे। वाटर स्केर्सिटी एरिया में तालाब दिखने से सभी जन खुश हो गए और उसी समय ये न्यूज़ इंटरनेशनली भी स्प्रेड होने से बाकी कंट्रीज से भी लोग ये देखने आने लगे। पहाड़ पर ऐसा तालाब प्रत्यक्ष होना वहाँ के लिए आश्चर्यजनक बात हो गई। ये तालाब टुनीशिया कंट्री के Gafja से 25 किलोमीटर दूर में रहने से इसको LacDeGafja नाम भी दिया था। ये तालाब का पानी पहले प्योर और फ्रेश होता था, लेकिन कुछ दिनों में उसका कलर ग्रीन में चेंज होने से साइंटिस्ट ने वहां आकर ये तालाब कैसे फॉर्म हुआ और अब कलर चेंज के रीजंस पर रिसर्च शुरू किया। कई स्टडीज के बाद रिसर्चर्स ने कहा कि LacDeGafja का वाटर पीने या नहाने के लिए भी उसे यूज नहीं कर सकते, जो लाइफ के लिए खतरा हो सकता है, क्योंकि ये पानी में poisonous mushrooms, dangerous micro organisms है और वो वाटर में अधिक मात्रा में फॉस्फाइड डिपॉजिट्स होने से वाटर में रेडियो एक्टिविटी ज़्यादा है, जो सभी ह्यूमन स्पीसीज को हानिकारक है और इसी कारण वो वाटर का कलर चेंज हो रहा है। तो अब साइंटिस्ट के सामने ये तालाब फॉर्म कैसे हुआ क्वेश्चन रह गया। कुछ लोगों के ग्रुप ने कहा कि उस एरिया में हेवी रेनफॉल हुआ होगा, जिस कारण वो रेन वाटर वहां इकट्ठा होकर तालाब फॉर्म हुआ होगा। पर वो कंट्री के वेदर रिपोर्टर्स ने बताया कि कई सालों से वो एरिया में वाटर इकट्ठा होने जितना रेनफॉल हुआ ही नहीं। और एक ग्रुप के लोग कहने लगे कि वो एरिया में अर्थक्वेक आया होगा, जिससे अर्थ लेयर्स से वाटर बाहर आकर तालाब फॉर्म हुआ होगा। लेकिन एक्सपर्ट्स कहते हैं कि कई सालों से वहाँ अर्थक्वेक्स भी नहीं आया था। कारण जो भी हो, ये वाटर यूज नहीं कर सकते हैं और ये तालाब अचानक प्रत्यक्ष होने के पीछे का रीज़न आज भी एक mystery ही रहा।
See you again with a new topic in Global Encyclopedia. Till then, take care and have a nice day.